अस्सलाम वालेकुम hi guys welcome back to my channel let's cook tasty with Maryam's kitchen में आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ वाइट चिकन और ये बहुत ही जल्दी वाइट चिकन बन जाता है। और यहाँ पर मैंने लिया है आधा किलो चिकन और यहाँ पर मैंने एक प्याज ले ली है, एक बड़ी कटी हुई और यहाँ पर लहसुन लिए हैं, अदरक लिया है, काजू लिए हैं और हरी मिर्च ली है और नींबू लिया है। और इसको हमें सभी को मिक्स करके ग्राइंड कर लेना है और हमारा ये ग्राइंड हो चुका है। सभी मैंने इसको ग्राइंड कर लिया था और यहाँ पर मैं डालने जा रही हूँ सबसे पहले सॉल्ट और यहाँ पर हम एज पर सॉल्ट यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है अमूल फ्रेश क्रीम ली है और ये हमारा पेस्ट है जो हमने ग्राइंड किया था और ये हमने लिया है कर्ड, दही ले लिया है यहाँ पर हमने। और इसमें हम ऐड करेंगे स्पाइसेस, हमें ज़्यादा स्पाइसेस ऐड नहीं करने हैं इसलिए मैंने यहाँ पर काली मिर्च यूज़ की है पिसी हुई। और यहाँ पर मैंने लिया है पिसा हुआ भुना हुआ ज़ीरा। और यहाँ पर एक चम्मच मैंने लिया है चाट मसाला। और ये मैंने नींबू को निचोड़ दिया है इसमें। और यहाँ पर मैंने लिया है वाइट विनेगर, ये इससे बहुत अच्छा चिकन सॉफ्ट हो जाता है और उससे चिकन बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत मज़ेदार बन जाता है। और यहाँ पर मैंने लिया है जो पेस्ट हमने बनाया था उसको हमें हाफ़ क्वांटिटी में इसमें डालना है, हम बाकी ग्रेवी में डालेंगे। और यहाँ पर मैंने दही ले ले, ले लेना है इसमें, मैं दही डालूँगी। और मैंने यहाँ पर तीन चम्मच दही डाला है इसमें। और ये हमारी अमूल फ्रेश क्रीम है, मैंने इसमें थोड़ा सा सिया मिर्च डाल दी थी, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसको हम सभी को मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से हमें चिकन को इसके अंदर मिक्स कर लेना है। और इसको मैंने आधा घंटे के लिए मैरिनेट होने रखना है। यहाँ पर हमारा आधा घंटा हो गया है और मैंने यहाँ पर रोस्ट कर लेना है चिकन। एक पैन में मैं इसमें डाल देती हूँ चिकन। रोस्ट करने से हमारा चिकन बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा, इसीलिए हम इसको रोस्ट करते हैं। इसे मुझे कुक होने देना है।
और इसको मैं कवर कर दूँगी पाँच मिनट के लिए, फिर उसके बाद चेक करेंगे हम इसको। यहाँ पर हम अलग पैन में ग्रेवी बना लेते हैं और यहाँ पर मैंने गरम मसाला लिया है और जो हमने पेस्ट बनाया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और मैंने तेज़पत्ता भी डाला है इसमें, छोटी इलायची भी डाली है और इसे कुक होने रख देना है हमें। और यहाँ पर हम अपना चिकन चेक कर लेते हैं। अभी इसमें थोड़ा पानी है, इसे हमें सुखाना है पानी को। इसी तरह से हमें इसे कुक होने देना है। हम इसे वापस से कवर कर देंगे। और ये देखिए यहाँ पर पानी सूख चुका है, अच्छी तरह से खुश्क हो गया है और ये हमारी ग्रेवी भी कुक हो गई है और चिकन भी तैयार हो गया है। इसमें हम चिकन को ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे और इसे भी हमें कुक होने देना है अभी पाँच मिनट के लिए। इसको ढक देना है और पाँच मिनट के बाद हमने इसमें मेथी डाल दी है। मेथी से बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आता है इसमें White चिकन में। और यहाँ पर हमने फाइनल लुक तैयार कर लेते हैं इसका। बहुत ही ज़बरदस्त कलर आया है, बहुत ही yummy सा White चिकन बन गया है हमारा। और इसको हम डेकोरेट कर लेंगे प्याज से और हरी मिर्च से। और इसके बाद यहाँ पर मैंने बटर को मेल्ट कर लिया था और बटर तो इसमें बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर देता है, तो इसलिए बटर ज़रूर हमने डालना है इसमें। और फाइनल लुक हो गया है हमारा चिकन का। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। Thanks for watching.